डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं kamran, आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है Platelet क्या है और रोल क्या है Platelets का और ये कौन सी हालतों में ज़्यादा और कम होते हैं। तो वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। Platelets को thrombocytes भी कहा जाता है। ये बहुत छोटे छोटे सेल्स होते हैं जो कि खून में मौजूद होते हैं। ये Platelets बनते हैं bone marrow में और bone marrow में बहुत बड़े बड़े सेल्स मौजूद होते हैं। इन बड़े सेल्स को कहते हैं Megakaryocytes। इस Megakaryocyte से बनते हैं ये छोटे छोटे सेल्स जो कि कहलाते हैं Platelets. जब भी रगों को जिस्म में चोट पहुंचती है और रगों से खून बहने लगता है तो ये Platelets और Platelets को सिग्नल्स देते हैं कि वहाँ पर आए। ये वहाँ पर सारे Platelets इकट्ठे होकर एक नेटवर्क बनाते हैं, प्लग्स बनाते हैं और खून के बहाव को रोकने में मदद मुहैया करते हैं। Platelet का टेस्ट अकेले भी किया जा सकता है और Platelet का टेस्ट सीबीसी टेस्ट में भी शामिल होता है। बात करते हैं कि Platelet का जो शक्ल है, जो स्ट्रक्चर है, तो वो कैसे होता है। जब हम इसे माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं तो ये हमें इर्रेगुलर नज़र आते हैं और इनका कोई न्यूक्लियस नहीं होता। इनका जो डायमीटर होता है तो वो दो से तीन माइक्रोमीटर तक होता है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि ये जो छोटे छोटे नेवी ब्लू कलर के जो डॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं माइक्रोस्कोप के नीचे, तो ये हमारे पास Platelets होते हैं। कुछ टर्म्स इस्तेमाल किए जाते हैं कि जब खून में Platelet की तादाद ज़्यादा या कम होती है तो वो टर्म्स क्या हैं। जब खून में Platelets की तादाद चार लाख पचास हज़ार से ऊपर चली जाती है तो इस हालत को कहा जाता है thrombocytosis. और जब Platelets की तादाद खून में एक लाख पचास हज़ार से कम हो जाती है तो इस हालत को thrombocytopenia कहा जाता है। बात करते हैं कि Platelets का रोल क्या है, ये हमारे जिस्म में क्या काम करते हैं। तो पहला जो वाहिद और मेन रोल इनका है वो ये है कि ये जब भी जिस्म में कोई जगह चोट से ज़ख्मी होती है और उससे खून बहने लगता है तो ये Platelet खून को रोकने में मदद मुहैया करते हैं। जब खून एक मरतबा रुक जाता है तो उन रगों में, उन जगहों पर क्लॉट्स बन जाते हैं और ये जो Platelet के प्लग्स होते हैं तो वो वहाँ पर मौजूद होते हैं। तो ये Platelets उन क्लॉट्स को, उन प्लग्स को दोबारा डिज़ोल्व करने में, ख़त्म करने में भी मदद मुहैया करता है और रगें दोबारा से हमवार हो जाती हैं, साफ़ हो जाती हैं। अगर हम बात करें कि इस टेस्ट का मकसद क्या है, ये क्यों किया जाता है, तो ये बड़ी काम का टेस्ट है और इस टेस्ट की मदद से बहुत आसानी से पता लगाया जा सकता है कि किसी बंदे के खून में जो Platelets हैं तो उनकी तादाद ठीक है या ठीक नहीं है और वो अपना काम ठीक से कर रहे हैं या नहीं कर रहे। क्योंकि अगर खून में Platelet की तादाद ज़्यादा या कम होगी तो इससे हमें काफ़ी सारे बीमारियों का पता चल सकता है और इससे हमें पता चल सकता है कि जिस्म में कोई गड़बड़ ज़रूर है। Platelet की तादाद नॉर्मल कितनी होती है हमारे खून में, तो इसकी normal range पर माइक्रोलीटर खून में होती है एक लाख पचास हज़ार से लेकर चार लाख पचास हज़ार Platelets तक। अगर हम बात करें कि खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है Platelets test के लिए, तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है ई डी टी ए ट्यूब में, इसको अच्छे से मिक्स किया जाता है और फिर टेस्ट को रन किया जा सकता है न्यूबार चैम्बर पर मैनुअली या फिर ऑटोमेटेड, जो फुली ऑटोमेटेड या सेमी ऑटोमेटेड एनालाइजर्स जो होते हैं हीमाटोलॉजी के, तो उस पर भी इसको रन किया जाता है और पता लगाया जाता है कि मरीज़ के खून में या सेहतमंद बंदे के खून में Platelets की तादाद क्या है। बात करते हैं कि Platelets की तादाद एक लाख पचास हज़ार से नीचे क्यों आ जाती है, इनकी तादाद खून में क्यों कम हो जाती है, तो कुछ वजूहात हैं और वो वजह हैं vitamin B twelve deficiency, folate deficiency, cirrhosis, alcohol का अगर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, एच आई वी एड्स की वजह से, एप्स्टीन बार वायरस के इन्फेक्शन की वजह से, कैंसर के लिए जो कीमोथेरेपी दी जाती है तो उस वजह से, रेडिएशन थेरेपी की वजह से, ल्यूकीमिया की वजह से और माइलोडिस्प्लेजिया की वजह से खून में Platelet की तादाद एक लाख पचास हज़ार से कम हो जाती है। अभी बात करते हैं कि Platelet की तादाद क्यों ज़्यादा हो जाती है, क्या वजह होती है कि चार लाख पचास हज़ार से Platelets की तादाद ऊपर चली जाती है खून में। तो इन वजूहात में जो वजह शामिल हैं वो है खून अगर ज़ाया हो जाए या एक्यूट बेसिस पर खून ज़ाया हो जाए, यानी चोट लगे और बहुत जल्दी में जो खून है वो बहुत सारा ज़ाया हो जाए, इन्फेक्शंस की वजह से, आयरन डिफिशेंसी की वजह से, ऑपरेशन की मदद से अगर स्प्लीन को रिमूव कर दिया जाए, हेमोलिटिक एनीमिया की वजह से, रूमेटाइड आर्थराइटिस की वजह से, सर्जरी की वजह से, चोट की वजह से या जिस्म में मुख्तलिफ़ जगहों पर कैंसर्स की वजह से जो Platelet की तादाद होती है तो वो खून में चार लाख पचास हज़ार से ऊपर चली जाती है, यानी कि ज़्यादा हो जाती है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।